यहलो बचो कैसे हैं आप लोग तो आज हमारा क्रेसकोड्स लेक्चर नूमबर एट। स्टूडेंट आज हम बात करने वाले हैं अपने लेक्चर नूमबर आट के बारे में जिसमें हम लोग बात करेंगे specific heat की सबसे पहले हम लोग बात करेंगे specific heat की specific heat at constant pressure at constant volume आज मैं कुछ problems भी आपको बताने वाला हूँ यानि आज का lecture कुल मिला कर आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा important है हर point को आपको बहुत ध्यान से बहुत बारीकी के साथ में देखना है जितने भी point हम mention करेंगे वो सब आपके लिए बहुत ज़रूरी है सबसे पहला देखिए हमारे पास में topic क्या है specific heat specific capacity of heat constant at constant pressure और constant volume यानि मैं कुल मिला कर ये बात कह सकता हूँ सबसे बात हो रही है cp की cp का मतलब क्या है cp का मतलब है specific specific capacity of heat at constant pressure बात हो रही है बचो cp की cp का नाम है specific capacity of heat at constant pressure अगर बचो मैं आपके सामने cp का formula लिखता हूँ तो cp का formula है ये f by 2 plus 1 multiply by r बचो ये हमारे पास में cp का formula है f by 2 plus 1 multiply by r यहाँ f degree of freedom है student degree of freedom और कल की class में आपको बता चुका हूँ कि f की expected values क्या क्या हो सकती है भई हमने कल की class में बात की थी monoatomic gas की diatomic gas की और triatomic gas की मैंने आप से कहा था कि polyatomic gas की बात मैं अभी नहीं करूँगा polyatomic gas के लिए मैं आपको अलग से condition सिखाने वाला है student ठीक है तो सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं f degree of freedom की कुछ problems कुछ content है इसके अंदर आप देखिए जैसे की monoatomic gas के लिए हलागी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ लेकिन एक बार मैं repeat कर रहा हूँ वस यह समझे monoatomic gas के लिए degree of freedom है 3 अगर मैं बात करूँ diatomic gas की तो diatomic gas के लिए degree of freedom है 5 यदि मैं बात करता हूँ वच्चो triatomic gas की और triatomic में भी दो conditions आती है एक condition आती है linear और एक condition आती है non-linear एक आती है linear यदि मैं linear की बात करता हूँ तो degree of freedom होगी 7 और अगर मैं non-linear की बात करता हूँ तो degree of freedom होगी 6 भाई ये ऐसा data है जो हम लोगों को याद होना ही होना चाहिए इसके अंदर कोई compromise नहीं है किसी भी तरीकी का ये हमें बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए सबसे पहली बात this is CP CP यानि specific heat capacity F by 2 plus 1 multiply by R F की values क्या क्या हो सकती है Monoatomic gas के लिए आप जान दे है Monoatomic gas के examples क्या क्या है जैसे कि helium, neon, organ, etc ये सारे के सारे हमारे Monoatomic gas के example है Diatomic gas के लिए बच्छो जैसे कि H2, N2, O2, etc और Triatomic जैसे कि CO2, H2O, NO2, etc ये सारे हमारे Triatomic के example है इनमें अगर कोई सबसे महत्वपुन बात है हमारे सीखने लायाक तो वो तो एक तो ये values को याद करना है Monoatomic के लिए 3 है मैं दुबारा से repeat कर रहा हूं आपके सामने Diatomic के लिए 5 है, Triatomic के लिए 6 भी हो सकता है और 7 भी हो सकता है ये आपको याद रखना है अच्छा, ये हमारा CP का formula है student अब आप इस formula में ये देखें CP तो हमें पता चल गया CP क्या है हमारे बास में CP है Specific Capacity of Heat at Constant Pressure F है degree of freedom R क्या है बच्छो, R पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि R है बच्छो, Gas Constant बच्छो, R है Gas Constant और इसकी दो values हमें लेनी है एक value रहेगी 8.31 Joule Mol Inverse, Kelvin Inverse और दूसरी value रहेगी 1.98 Approximately 2 Calorie, Mol Inverse Kelvin Inverse यानि जब बात होगी Joule की आपको रखना है 8.31 Joule का मतलब क्या है जब SI unit की बात होगी या MKS unit की बात होगी हमें R की value 8.31 रखनी है बच्छो और जब बात होगी Calorie की तब हमें रखनी है इसकी value 1.98 या 2 या बच्छो, हमारे बास में कुछ basic है जो आप लोगों से अच्छे से आना चाहिए ठीक है चलिए आप इसे अच्छे से note down कर लीजेगा ये होगी बात specific heat capacity specific heat capacity specific capacity of heat at constant pressure देखें next situation बच्छो, हमारे पास में क्या आती है अगली situation student हमारे पास में CV CV का नाम है specific capacity of heat capacity of heat at constant volume ठीक है बच्छो CV का नाम है जब volume constant रहेगा तब specific heat कितनी है मैं specific heat की definition आप लोगों को अल्रेडी बता चुका हूँ क्या होती है specific heat की definition 1 gram material का temperature 1 degree Celsius rise करने के लिए जिस heat की हमें ज़रुरत होगी वो हमारी specific heat कहलाएगी बच्छो तो यहाँ पर बात हो रही है CV की CV क्या है specific capacity of heat at constant volume हम देखना चाहते हैं कि CV का formula क्या होगा देखे बच्छो CV का formula रहने वाला है यह FR by 2 यह हमारे पास में CV का formula है F already मैं आपको बता चुका हूँ degree of freedom है R आपका gas constant है तो हम लोगों ने बच्छो CP की बात भी कर लिए CP हमारे पास में है F by 2 plus 1 into R और CV हमारे पास में यह है एक बड़ा ही important note point है student note point यह है अगर मैं common CP और CV के relation की बात करता हूँ तो relation मनेगा यह CP minus के CV is equal to R CP क्या है specific heat capacity at constant volume student हमारे पास में CP होना है specific heat capacity at constant pressure at constant pressure CV क्या है specific heat capacity at constant volume और इनके बीच में relation है यह CP minus के CV is equal to R यही relation बच्छो हमारा हलका सा change हो जाता है relation मन जाता है CP dash minus के CV dash is equal to capital R upon capital M देखो यह भी एक important relation है हमारे पास में लेकिन यहाँ यह जो CP dash आपको दिख रहा है न बच्छो इसका मतलब है specific heat per unit molecular mass बच्छो कोशन मन जाता है per unit molecular mass की condition पर भी आप ध्यान लखेगा CP minus के CV is equal to R यह तो मेर फॉर्मूला है और नीचे वाला जो condition है वो per unit molecular mass की condition में है इसके बाद देखिए एक और note point बच्छो हमारे सामने निकल कर आता है देखिए एक और note point क्या है इसके अंदर एक term आता है बच्छो इसे हम लोग बोलते हैं gamma इस gamma की value रहती है CP upon CV त्यान से gamma की value रहने वाली है CP upon CV यह बड़ा important question है already आपका J E के अंदर भी एक बार पूछा जा चुका है गामा को बच्छो हम लोग बोलते हैं adiabatic adiabatic gas constant बच्छो गामा का नाम है adiabatic gas constant अब आप एक बात देखिए CP की value क्या है आप देखो CP है क्या CP हमारे पास में यह है F by 2 plus 1 multiply by R CV क्या है हमारे पास में CV हमारे पास में यह है FR by 2 R से R cancel out जब हम इसे solve करेंगे बच्छो तो result निकलेगा gamma is equal to 1 plus 2 upon F बच्छो मुझे ऐसा लगता है कि NEET वाले बच्छो के लिए या जो भी NEET वाले experience है उनके लिए यह formula काफी important है question आता है बच्छो इसके ओपर what is the relation between gamma gamma का नाम मैंने आपको क्या बताया बिल्कुल नहीं भूलना है gamma का नाम है adiabatic gas constant और इदो F आपको दिख रहा है बच्छो F यह F है हमारे पास में degree of freedom so this is the relation between gamma and degree of freedom important question है सीधा इसके ओपर पूछा जा सकता है तो बच्छो अभी तक मैंने आपको दो चीजे बताई एक मैंने आपको बताया cp specific heat capacity at constant pressure एक मैंने आपको बताया cv specific heat capacity at constant volume मैंने फिर आपको बताया gamma gamma में cp में और cv में relation है यह gamma में और degree of freedom में relation है यह हमारा simple mere formula है देखो यह वाला formula ना almost सारे student जानते हैं क्योंकि हम 11th class के अंदर भी पढ़ते हैं और competition level पर भी पढ़ते हैं लेकिन जब मैं इसी formula को थोड़ा सा advanced level पर लेकर जाता हूँ तो यह formula कुछ ऐसा बन जाता है cp dash minus cv dash is equal to r upon m अच्छा एक बात का दिए जरूर धियान रखेगा जरूरी नहीं है कि exam में cp dash के नाम से ही आए आपको यह भी कह सकता है कि cp का नाम ही specific heat per unit molecular mass है cp को ही उसने specific heat per unit molecular mass कह दिया फिर formula बन जाएगा cp minus के cv is equal to r upon m तो छोटी छोटी बातों को आपको ध्यान में रखकर चलना है बच्छो तो यह condition हो गई हमारे पास में cp की cv की mere formula की gamma और degree of freedom की बीच में relation की ठेक है देके next condition हम लोग देखते है student क्या है तो बच्छो हम लोग बात कर रहे थे ideal gas क्या है और real gas क्या है देखिए जैसे कि सबसे पहले हम बात करते है ideal gas की ideal gas वो gas है जो gas के laws को like boils law, charles law, lucick law इन्हे successfully obey करती है वो gas जो इन सब को obey करती है उस gas को हम नाम देते है ideal gas और जो gas इन gas के laws को obey नहीं कर पाती है उसे हम नाम देते है real gas बहुत आसानी से हम इनके बीच में difference बता सकते है ideal gas gas के laws को obey करेगी real gas gas के laws को obey नहीं करेगी ठीक है तो बच्छों अगर हम बात करें ideal gas की properties के बारे में बहुत मामूली से दो property है हाला कि मैंने आपको पहले भी बताई थी property number 1 ideal gas के molecule का size बहुत ही कम होता है बच्छों ideal gas का जो molecule होता है वो बहुत छोटा होता है बिल्कुल उसका जो size है वो हम लोग negligible मान कर चलते हैं दूसरी बात क्या है ideal gas यानि perfect gas दूसरा नाम है बच्छों उसका perfect gas ideal gas यानि perfect gas इसके molecules के बीच में intermolecular attraction काम नहीं करता है बच्छों तो ideal gas को लेकर हमने दो बात है आप लोगों से कही ideal gas के molecule का size बहुत छोटा है और दूसरी बात ये ideal gas के molecules के बीच में attraction काम नहीं करेगा अच्छा अब आप एक बात देखिए अगर ideal gas जिसका दूसरा नाम perfect gas है अगर उसके molecules के बीच में attraction काम नहीं करेगा तो ideal gas की potential energy कितनी हो जाएगी वह या potential energy बनती ही attraction की वज़ा से है potential energy किस वज़ा से बनती है potential energy बनती है molecule के बीच में काम करने वाले force की वज़ा से अगर molecule के बीच में force ही काम नहीं करेगा तो इसका मतलब यह है कि perfect gas या ideal gas की जो potential energy होगी potential energy वो potential energy हो जाएगी student zero के बराबर यह बात आप अच्छे तरीके से याद रखेंगे तो मैंने आपको ideal gas को लेकर दो तीन बाते बताई हैं बच्चो जो आप अच्छे तरीके से याद रखने वाले हैं ideal gas gas के laws को ओबे करेगी इसका दूसरा नाम है perfect gas इसकी दो main properties है इसके molecule का size बिलकुल negligible होता है और सबसे important बात इसके molecule के बीच में attraction काम नहीं करता है attraction काम ना करने की वज़ा से attraction काम ना करने की वज़ा से हम ये कहते हैं कि ideal gas या perfect gas की जो potential energy है वो zero के बराबर है इसके उलट अगर हम real gas की बात करें तो real gas की definition क्या हो जाएगी जो gas gas के laws को follow नहीं करती है obey नहीं करती है उसे हम real gas का नाम देते है अच्छा real gas अगर gas के laws को follow नहीं कर रही है तो इसके बारे में दो बाते हैं पहली बात इसके molecule का size negligible नहीं होता है molecule का कोई ना कोई size जरूर होता है और दूसरी बात यह है इसके बीच में attraction काम करता है real gas के molecule का size negligible बिलकुल नहीं होगा और real gas के molecules के बीच में attraction भी काम करेगा बच्छो यह बात आपको अच्छे से याद रखनी है ideal gas के molecule के बीच में attraction काम नहीं करेगा इसी वज़ा से potential energy 0 है यहां attraction काम करेगा इसी वज़ा से इसकी potential energy 0 के बराबर नहीं होती है अगर हम ideal gas की equation की बात करें बच्छो तो ideal gas की कुल मिलाकर हमारे बास में 3 equations है मैंने आप लोगों को बताई PV is equal to NRT PV is equal to capital N capital KT PV is equal to MRT मुझे उम्मीद है कि हमारे सारे बच्छों को पता होगा कि कौन सी equation कहां apply करनी है यह number of mole के लिए है यह number of molecule के लिए है और यह given mass के लिए है कोई mass आपको given दिया गया है तो उसके लिए आपको यह equation apply करनी है बच्छों ठीक है तो यह सारी condition हमारी ideal gas को लेकर है potential energy zero है इसका मतलब आप अच्छे से समझ जाएंगे molecules के बीच में attraction काम नहीं करने वाला है और molecule का size बहुत छोटा है real gas gas के loss को obey नहीं करेगी molecule का size बड़ा होगा molecule के बीच में attraction भी काम करेगा बच्छों molecule के बीच में attraction काम करने वाला है student और यहाँ पर इस बार हमारे पास में जो real gas की equation हो जाएगी equation of real gas वो होने वाली है बच्छों यह p plus an square upon v square v minus k nb is equal to nrt इसे wonder wall gas equation के नाम से भी जानते हैं chemistry में तो इसे हम लोग wonder wall gas equation ही बोलते हैं यहाँ हम इसे real gas equation के नाम से जानेंगे बच्छों यहाँ हम लोग इसे जानेंगे real gas equation के नाम से ध्यान से यहाँ हम लोग इसे जानेंगे Real Gas Equation के नाम से यह जो यह term आपको दीख रहा है बच्छों यह जो यह term आपको दीख रहा है इसे हम लोग बोलते है Pressure Correction और बच्छों इसे हम लोग बोलते है Volume Correction यह हमारे पास में Real Gas Equation है यहाँ पर यह जो A है यह भी constant है और यह जो B है यह दोनों के दोनों constant है यह बात आपको अच्छे तरीके से याद रखनी है यह A और B gas के नीचर के उपर depend करने वाले है तो मैंने आपको बता दिया है ideal gas क्या है दूसरा नाम perfect gas है real gas क्या है दूसरा नाम हमारा इसका wonder wall gas है और यह इन दोनों की equations है यह ideal gas की equation है और यह बचो real gas की equation है बचो इसके अंदर ना एक बड़ा important term आता है मैं लिखता हूँ आपके सामने term यह है कि अगर हम किसी भी real gas की बात करें हम किसी भी real gas की बात करें अल्रेडी कई बार इसके ओपर question बन चुका है आप लोग आगे भी इसे ध्यान लखें अगर हम real gas की बात करें तो real gas बचो low pressure और high temperature पर low pressure पर और high temperature पर ध्यान से मेरी बास सुनिएगा at low pressure और high temperature लोग प्रेशर और high temperature पर कोई भी real gas ideal gas की तरह बिहेव करती है कोई भी real gas ideal gas की तरह बिहेव करेगी बचो यह important point है आप लोगों का अगर आप किसी भी real gas के लिए एक काम करते हैं किसी भी real gas का pressure आप बहुत कम कर देते हैं temperature बहुत बढ़ा देते हैं तो वो real gas हमारी ideal gas में convert हो जाएगी यह बात आपको अच्छे तरीके से याद रखनी है मचो कोई भी real gas low pressure और high temperature पर ideal gas की तरह बिहेव करती है तो यह सारी property ideal gas को लेकर है यह सारी property real gas को लेकर है और real gas ideal gas कब बनेगी low pressure और high temperature पर यह बात आप लोगों को नहीं भूलनी है ठीक है मैंने दोनों की properties आप लोगों को बता दी है अच्छा अब कौनसी gas हमारी real gas है और कौनसी gas हमारी ideal gas है इस बात की पहचान करने के लिए student हमारे पास में एक term आता है और उस term को हम नाम देते है compressibility factor compressibility factor इस compressibility factor को हम Z से denote करते हैं और इसकी value होती है PV upon RT देखो हाला कि यह बहुत detailed में जाकर chemistry के अंदर है physics में बहुत detailed में नहीं है लेकिन फिर भी जितना इसके ओपर question बन सकता है physics के अंदर से हम उसकी बात करेंगे compressibility factor इसका जो value है बचो वो है PV upon RT P is a pressure, V volume R है gas constant और T है temperature यदि बचो Z की value 1 के बरावर है तो Z की value अगर 1 है तो वो gas हमारी ideal gas कहलाएगी और जिस gas के लिए Z की value 1 से ज़ादा है या Z की value 1 से कम है ध्यान से जिस gas के लिए Z की value 1 से ज़ादा है या 1 से कम है वो gas हमारी real gas कहलाएगी ये चीज़ आपको अच्छे तरीके से याद रखनी है Z is equal to PV upon RT अगर 1 है तो ideal gas है और अगर 1 नहीं है 1 से बड़ा है या 1 से छोटा है वो हमारी real gas कहलाएगी इसके अंदर एक कर्व आता है बच्छो देखे कर्व कुछ इस तरीके से आता है हमने Y axis पर बनाया कि Y axis पर है Z ध्यान से जो Y axis पर है हमारा वो Y axis पर Z है स्टूडेंट ठीक है Z और इस Z की value को मैंने यहाँ 1 mark कर दिया यहाँ 1 mark कर दिया तो बहुत सारी gas होती है हमारे पास में बच्छो अब किसी gas का कुछ इस तरीके से जाता है ध्यान से माल लेते हैं कि इधर हमारे पास में pressure है कोई gas ऐसे जाएगी कोई gas हमारे पास में कुछ इस तरीके से जाएगी कोई gas हमारे पास में कुछ इस सरीके से जाएगी अगर आप सभी gas को ध्यान से देखें तो सभी gas का starting point ये है अगर हम सभी gases को ध्यान से देखें तो सभी gases का starting point ये है यहाँ pressure की value low होने वाली है pressure क्या होने वाला है low देखो ये वाली gas भी ये वाली gas भी और ये वाली gas भी तीनों की तीनों gas इसी पॉइंट से स्टार्ट और ये यानि low pressure पे z की value कितनी होने वाली है 1 यानि ये सभी gases low pressure पर z की value 1 दिखाएंगी यानि सभी gases हमारी ideal gas की तरह behave करेंगी तो ये बात आपको अच्छे तरीके से याद रखनी है जिस gas के लिए z की value 1 है वो ideal gas है जिस gas के लिए z की value 1 से जादा है या 1 से कम है वो हमारी ideal gas नहीं है ये graph हमें इस बात को represent करता है कि सभी graph हमारे यहाँ से चलेंगे इस point से और इस point पर pressure की value low है क्योंकि x axis पर मैंने pressure को दिखाया है इस point पर pressure low है इसलिए जितनी भी हमारी gases है वो सभी c point से start हो रही है और इस point पर z की value 1 है यानि low pressure पर सभी gases के लिए z की value 1 है इसका मतलब है कि सभी gases low pressure पर ideal gas की तरह behave करने वाली है तो बच्चो cp specific heat at constant pressure हो गया है cv हो गया है gamma हो गया है गामा में यानि आपका ideabatic gas constant में और degree of freedom में relation हो गया है mere formula हो गया है mere formula की एक particular form हो गई है उसके बाद ideal gas क्या है हमने आपको बताया हमने आपको बताया कि real gas क्या है ideal gas की तीन equations हमने आपको बताई real gas की equation हमने आपको बताई और ये बताया कि कोई भी real gas, high temperature और low pressure पर, कम pressure पर और ज़ादा temperature पर कोई भी real gas, ideal gas की तरह behave करती है, यानि उस gas के लिए Z की value 1 के बराबर होती है, ये हमारा compressibility factor है, जिसे हम Z से denote करता है, value है PV upon RT, ideal gas के लिए इसकी value 1 है, और real gas के लिए इसकी value 1 से ज़ादा है, या 1 से कम है बचो, ठीक है, तो इतनी बात अभी तक हम लोगों की हो गई student, देखते हैं कि next point क्या है, बई personally मुझे ये लगता है कि ये जो अगला point है बचो, ये हमारे लिए बहुत ही ज़ादा important है, बहुत ज़ादा important है, हम बहुत सारे सवाल भी इसके उपर बनाएंगे, आपको बहुत focus करके चलना है कि कैसे हम लोग काम करने वाले हैं, देखे concept है क्या बचो हमारे पास में, concept है specific heat capacity of mixture of gases, specific heat capacity of mixture of gases, passiert, देखो भाई, आप ये मानो कि ये हमारे पास में एक chamber है, ठीक है, मैंने इस chamber के अंदर एक gas को भढ़ दिया, एक red वाली gas मैंने इसके अंदर डाल दी, ठीक है, थोड़ा द्यान से, एक black वाली gas मैंने इसके अंदर डाल दी, यह तो red वाली gas आपको दिखरी है बचो इसके लिए cv1 और cp1 है और black वाली gas के लिए ध्यान से black वाली gas के लिए cv2 और cp2 है cp2 black वाले के जो number of mole है वह है mu2 और red वाले के जो number of mole है वह है mu1 ध्यान से जो black वाले के number of mole है वो है mu2 और जो red वाले के number of mole है वो है mu1 ठीक है so student हम लोगों को ये देखना है थोड़ा ध्यान से आप लोग देखेंगे हम लोगों को ये देखना है कि अगर दोनों gases को आपस में combine कर दिया जाए अगर दोनों gases का एक mixture ready कर दिया जाए तो इस mixture के लिए gamma की value क्या होने वाली है हम लोगों को ये देखना है देखो आप red वाली gas के लिए cv1 black वाली gas के लिए cv2 red वाली gas के number of mole mu1 black वाली gas के लिए number of mole mu2 तो बच्चो अगर मैं cp निकालू यानि दोनों gases के mixture के लिए combine cp निकालू तो combine cp आने वाला है mu1 cp1 plus mu2 cp2 upon mu1 plus mu2 बच्चो important है आप लोग ध्यान देगर चलिएगा ये मेरे पास में combine condition है cp की ये मेरे पास में combine condition है cp की mu1 cp1 plus mu2 cp2 और upon में mu1 plus mu2 अगर बच्चो मैं निकालता हूँ cv cv तो cv आएगा mu1 cv1 mu2 cv2 upon mu1 plus mu ये मेरे पास में combine का cv आने वाला है मतलब दोनों gases का जो mixture तयार हुआ है उसके लिए कुल मिलाकर specific heat capacity at constant pressure कितनी है वो इतनी है जो mixture तयार हुआ है उसके लिए कुल मिलाकर specific heat capacity at constant volume कितनी है और अगर मुझे पूरी gas के लिए gamma तयार करना है जिसका नाम है adiabatic gas constant या ratio of cp upon cv कुछ भी नहीं करना यार तो बड़ा ही easy है हम cp की value यहां से उठाएंगे cv की value यहां से उठाएंगे दोनों की value को put करेंगे calculate करेंगे problem solve हो जाएगी और पता चलेगा कि पूरा कुल मिलाकर total का जो gamma हमारे आने वाला है वो इतना आने वाला है ठीक है so this is very important problem आप लोग इसे ध्यान में रखने वाले हैं हम आगे चलकर काफी सारी problems पीस के उपर बनाएंगे क्योंकि personally हमें ऐसा लगता है कि अगर KTG से question बनना चाहिए तो वो क्या तो speed वाले term से बनना चाहिए VRMS V average most probable speed या mixture से बनना चाहिए important है आप ध्यान देंगे देखता है कि next condition क्या है student हमारे पास में यह तो देखो सीधा सवाल आ गया यार अभी just हम लोगों ने पढ़ा if the degree of freedom of a gas are F then the ratio of to specific heat is given by भाई specific heat का जो ratio होता है उसे बोलते हैं गामा क्या बोलते हैं गामा और गामा में और degree of freedom में मैंने तुम्हें क्या relation बताया यह relation बताया गामा is equal to 1 plus 2 upon F यह हमारा correct है गामा is equal to 1 plus 2 upon F हमारे पास में जो correct answer है वो यह है this is the relation between गामा and degree of freedom गामा is equal to 1 plus 2 upon F कुछ नहीं करना है सीधा है बिल्कुल ठीक है next देखते हैं next क्या है पहले हम लोग question बढ़ते हैं ध्यान से कि problem हमें क्या दे रखे हैं बच्छो एक gaseous mixture contain equal number of hydrogen means H2 and nitrogen यानी N2 molecules equal number of hydrogen and equal number of nitrogen ठीक है ध्यान से जरा आपके पास में जितने hydrogen है उतना ही nitrogen है ठीक है specific heat measurement on this mixture at temperature below 100 Kelvin would indicate that the value of यानी ratio of specific heat हमें बताना है कितना होगा means बच्छो गामा हमें बताना है क्या होगा CP upon CV अब तुम यार एक बात बताओ जितने molecule hydrogen के हैं बिल्कुल उतने ही nitrogen के हैं equal number of mole हो गए दोनों के equal number of molecule है जितने hydrogen के हैं उतने ही nitrogen के हैं अगर ये die atomic gas है और वो भी die atomic gas है तो इनका जो mixture होगा वो भी कहीं न कहीं die atomic की तरही behave कर रहा होगा अब die atomic gas का जो हमारे पास में formula है गामा निकालने का वो है ये और die atomic gas के लिए degree of freedom होद ये 5 जब हम solve करेंगे student answer आएगा 7 upon 5 गामा is equal to 7 upon 5 so correct answer is D ठीक है बच्चो क्योंकि देखें आप ध्यान से जितने molecule hydrogen के हैं बिल्कुल उतने ही molecule nitrogen के हैं अरे equal number of molecule हैं अगर हम इनका mixture तयार कर दे तो वो भी कहीं न कहीं die atomic के तरह ही behave कर रहा होगा क्योंकि equal number of molecule हैं हम दोनों के so gamma is equal to 1 plus 2 upon F F की value 5 क्योंकि diatomic gas है दोनों diatomic gas है और दोनों के equal number of molecule है अगर equal number of molecule हो या equal number of mole हो और दोनों gas diatomic हो या monoatomic हो तो resultant भी वो ही होगा value put करेंगे answer बन गया student ठीक है देखें next condition क्या आती है बच्चो हमारे पास में at a given temperature the pressure of an ideal gas the pressure of an ideal gas of density rho is proportional to देखो question के अंदर सारी कहानी बता दिये बच्चो में at a given temperature given temperature माने temperature constant अगर temperature constant होगा तो pv is equal to constant रहेगा हम लोगों ने पढ़ा था boils law में boils का पुरा हमने law पढ़ा pv is equal to constant p volume को हम लिख सकते हैं mass upon density is equal to constant इसे भी हटाएंगे इसे भी हटाएंगे density इधर पहुँच जाएगा तो pressure is directly proportional to density student जो pressure है वो density के directly proportional हो जाएगा पर साफ दिखाई दे रहा है नहीं दिखाई दे रहा है यार बिल्कुल क्लियर है कि temperature constant है given temperature दे रखा है अगर given temperature है तो boils law वाली condition है और boils law में हम क्या कहते हैं boils law में हम कहते हैं pv equal to constant अगर pv हमारा constant के पराबर है तो हम volume की जगा रखेंगे mass upon density density इधर पहुँच जाएगा तो pressure is directly proportional to density so correct answer is D यह हमारा D answer बच्चो correct रहने वाला है कुछ इस तरीके से हम लोग problem बनाएंगे तो बच्चो अभी हम लोगोंने kinetic theory of gases के ओपर दो दिन problems की बात की कुछ और questions है हमारे पास में जो काफी अच्छे हैं और kinetic theory of gases वाले chapter का concept आपका बहुत अच्छे दरीके से clear कर देंगे वो ठीक है first question दिखते हैं क्या है मैं अपने आप लिख रहा हूं बच्चो problem देखे first question क्या है हमारे पास में student पहला सवाल है हमारे पास में one mole monoeatomic gas है बच्चो one mole monoeatomic gas है three mole हमारे पास में die atomic gas है student तीन mole हमारे पास में die atomic gas के हैं अगर दोनो gases का एक mixture तयार किया जाता है बच्चो इन दोनों gases का हमें एक mixture तैयार करते हैं तो जो mixture तैयार होगा उसके लिए cv कितना होना है तो सबसे पहले हम लोग यह देखते है cv का formula क्या होता है बच्चो cv का formula है fr by 2 f is the degree of freedom r है gas constant और 2 हमारे पास में simple एक numeric value है ठेके तो monoatomic gas के लिए cv1 हो गया cv1 monoatomic gas के लिए f याणि degree of freedom 3 होनी है बच्चो तो cv1 हमारे पास में हो जाएगा 3 r by 2 डाई atomic gas के लिए degree of freedom 5 होनी है cv2 हो जाएगा 5 r by 2 पहली gas के जो number of mole है वो है 1 दूसरी gas के number of mole जो है student वो है 3 अब तो यार बड़ा असान है cv1 है mu1 भी है cv2 है mu2 भी है ठीक है कैसे problem हम लोग solve करेंगे problem solve करेंगे specific heat capacity of mixture at constant volume देखो सीधा formula है बच्चो हमारे पास में एक सीधा formula है हमारे पास में mu1 cv1 plus mu2 cv2 upon mu1 plus mu2 बच्चो ये सीधा formula है हमारे पास में specific heat capacity at constant volume ठीक है specific heat constant volume पर निकालने का किसकी specific heat निकालने का इस mixture की specific heat निकालने का जो monoatomic और diatomic के combination से तयार हुआ है अगर मैं values को put करूँ रचो देखे mu1 कितना है 1 cv1 कितना है 3r by 2 plus mu2 3 है और cv2 कितना है 5r by 2 upon में हो जाएगा 1 plus 3 उम्मीद है कि अब आप लोग solve कर लेंगे मुश्किल काम इसके अंदर रहा नहीं है हम लोग इसे solve करेंगे तो यहाएगा 18r by 2 यहाएगा 4 यहाएगा 9 सो बचो आंसर आजाएगा 9r by 4 ठीक है यदि आप चाहें तो r की जमा लिख सकते हैं 8.31 joule mole inverse Kelvin inverse यह capital R की value है अगर आप चाहो तो put कर दो नहीं चाहो तो मत करो और depend करेगा answer के ऊपर की answer आप लोगों को क्या दिया है कुछ इस तरीके से बचो हम लोग problem को तयार करेंगे यह आपके पास में question हो दिया है ठीक है आप लोग इसे no down कर सकते है उसके तुरंद बाद हम लोग next question पर आते हैं कि next question हम लोगों को क्या दिया है student ठीक है देखो अगला सवाल हमें क्या दिया है next question क्या है बचो हमारे पास में बचो next question है हमारे पास में आप ध्यान से देखेंगे a gaseous mixture enclosed in a vessel consists of one gram mole of gas A हमारे पास में कोई gas A है जिसका one gram mole है ठीक है उस gas के लिए गामा की जो value है देकि हमारे पास में सबसे पहले है gas A student यह हमारे पास में gas A है बचो और इस gas A के लिए इस gas A के लिए जो गामा की value है वो है 5 by 3 gas A के लिए गामा की value है 5 upon 3 उसके बाद में देखे another gas second gas student हमें दिये है another gas gas B उसके लिए जो गामा की value आपको दे रखी है बचो वो है हमारे पास में 7 upon 5 सेकंड वाले के लिए गामा की वैल्यू है 7 upon 5 टेम्परेचर जए रखा है T The gases A and B does not react Gas A और Gas B को अगर एक चेम्बर के अंदर बंद किया जाता है तो ये आपस में react नहीं करती है reactions नहीं होती है non-reacting gases है अब आप लोगों से पूछा क्या है जरा ये देखिए देखो बड़ा अच्छा सवाल है problem बड़ी अच्छी है Gas A जिसके लिए गामा इतना है Gas B जिसके लिए गामा इतना है उसने कहा कि अगर दोनों को mix करके हमने A को और B को mix कर दिया और mix करके जो इनका resultant बना उस resultant के लिए जो गामा की value आप लोगों को दे रखी है student वो आपको दे रखी है 19 upon 13 जो इनका resultant बना उसके लिए जो गामा की value दे रखी है वो है student 19 upon 13 इसके लिए आप लोगों को दे रखा है 19 upon 13 तो हम लोगों से पूछा क्या है भाई हम लोगों से ये पूछा है कि बताईए बताईए अगर इसके number of mole 1 है तो इसके number of mole कितने होंगे ये आपको calculate करना है जो हमारी दूसरे वाली gas है ठीक है जो हमारी दूसरे वाली gas है उसके number of mole आपको बताने है student कितने होंगे दूसरे वा बहुत भी बढ़िया problem है अब कैसे करेंगे solve सबसे पहले तो आप लोग यह देखें कि यार हम लोग problem बनाएंगे तो बनाएंगे कैसे भाई हमारे पास में ना बच्छो एक relation होता है relation यह है total specific heat is equal to N1 CV1 plus N2 CV2 upon N1 plus N2 यह हमारे पास में बड़ी आसा relation होता है लेकिन समस्या वाली बात यह है कि यार CV के तो कहीं बात ही नहीं हो रही है कहीं हो रही है CV की बात बिलकुल नहीं हो रही है जब CV की कहीं बात ही नहीं हो रही है तो हमने CV का formula लगा कैसे दिया यार बात तो गामा की हो रही है तो मैं cv को गामा में बदलने वाला कैसे हूँ ये आपको देखना है ये एक important term है देखो पूरी gas के लिए for whole gas पूरी gas यानि mixture के लिए गामा की value ये है तो cv का एक relation होता है r upon gamma minus 1 important बात है वोच्छों धियान दखेंगे cv का एक relation होता है हमारे पास में r upon gamma minus 1 similarly n1 हम cv1 को लिख सकते है r upon gamma 1 minus 1 इसे हम लिख सकते है n2 r upon gamma 2 minus 1 और नीचे हो जाएगा हमारे पास में n1 plus n2 important relation है बच्छों मैं फिर कह रहा हूँ कि बहुत important है आप ध्यान से देख कर चलें अब हम लोग आगे इसे कैसे solve कर पाएंगे देखो r, r, r cancel out हो गया यहाँ क्या बचा हमारे पास में 1 upon gamma minus 1 is equal to n1 की value हमें लिख रखिए 1 1 upon gamma 1 minus 1 plus n2 हमें निकालना है यहाँ हो गया है gamma 2 minus 1 n1 की value 1 plus यह हो गया है n2 बचो यह condition हमारे पास में बन गई अब हमें करना क्या है question आप लोग ही solve करेंगे मैं सिर्फ guidance दोंगा आपको की भी करना क्या है आप लोगों को आप इस gamma की जंगा student है यह जो gamma आपको दिख रहा है न इस gamma की जंगा आपको रखना है 19 upon 30 इस gamma की जंगा रखना है 19 upon 30 यह जो gamma 1 आपको दिख रहा है gamma 1 इस gamma 1 की जंगा आपको रखना है 5 upon 3 यह जो gamma 2 आपको दिख रहा है इस gamma 2 की जंगा बच्चो आपको रखना है gamma 2 की जंगा 7 upon 5 ठीक है और पूरी problem को आपको solve करना है और solve करके जो भी N2 की value यहां से निकल कर आएगी सभी लोगों को ये काम करना है बच्छो हर एक student को जो वीडियो देख रहा है सब को ये काम करना है आपको gamma की जंगा 19 upon 13 क्यों रख रहे हैं gamma की जंगा 19 upon 13 क्योंकि दोनों gases को mix करके जो combination हमारे पास में तयार हुआ है उसके लिए gamma की value ये है देखो हमने cv को gamma के term में break कर दिया फिर हमने क्या किया हमने cv की जंगा ये लिखा cv1 की जंगा ये लिखा cv2 की जंगा ये लिखा gamma की value पता है gamma 1 की value पता है gamma 2 की value पता है ये जो red वाला box आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर अगर unknown quantity कोई है तो वो N2 है क्या है बचो? N2 यहां से आप लोग N2 की value calculate करेंगे और जितने भी student इस video को देख रहे हैं सबको comments के अंदर यह answer आपको mention करना है सबको comments के अंदर answer mention करना है कि भई इस question का answer कितना आया है मैं question number mention करना हूँ यहां पर, यह हमारा question number 5 है student question number 5 का आपको यहां पर mention करना है कि N2 की value आने वाली कितनी है यह सभी लोगों का काम है चलिए अभी हम लोग बढ़ जाते हैं next में देखें next condition क्या है student हमारे पास में next condition क्या है अगला question क्या बना हमारे पास में आप देखें तीनों सवाज जो मैंने आप लोगों को अभी बताए है यह काफी important है आप सभी लोगों से आने चाहिए how much heat energy should be added to the gaseous mixture consisting of one gram of hydrogen बचों हमारे पास में एक gram hydrogen है और एक gram हमारे पास में helium है एक gram hydrogen है एक gram student हमारे पास में helium है उसने कहा कि अगर temperature को 0 degree Celsius से हम 100 degree Celsius तक rise करते हैं ठीक है number one at constant pressure पर at constant pressure पर और number two at constant volume पर तो कितनी heat की जरुवत पढ़ने वाली है बड़ा अच्छा सवाल है यार यह भी कोशन देको बहुत अच्छा है और हमें दिया है कि जो capital R है यहाँ पर उसके जिएक आपको रखना है two calorie mole inverse Kelvin inverse this is the value of capital R capital R की जिएक हम लोगों को यह रखना है ठीक है मैं कोशन एक बार और आपके सामने रिपीट कर देता हूँ उच्छों की सवाल है क्या एक गराम hydrogen है एक गराम helium है दोनों का mixture है दोनों का mixture है हमारे पास में मिक्षर के बाद करना क्या है उस mixture का temperature हम zero degree Celsius से 100 degree Celsius तक लेकर जाते हैं at constant pressure पर at constant volume पर तो heat की value हमें calculate करनी है तो अगर मैं at constant pressure की बात करूँ तो at constant pressure पर ये रहेगा बचो delta QP is equal to N N का मतलब है total number of mole total number of mole का बचो मतलब ये है कि mixture के अंदर दो gases है एक hydrogen है और एक helium है तो दोनों के mole को जोड कर हमें यहां रखना है दोनों के mole का addition हमें यहां रखना है total number of mole N ये होजाएगा CP और ये होजाएगा delta T यानी temperature difference ये होजाएगा delta T यानी temperature difference ये degree Celsius inverse है मतलब हमारे पास में ठीक है अब कैसे करने वाले हैं यार देखो आप लोग सबसे पहले हमें जरुरत पढ़एगी CP की CP मैंने specific heat capacity at constant pressure specific heat capacity at constant pressure अब कैसे हम लोग CP निकालेंगे मैं आपको बताता हम देखें CP कैसे निकलेगा CP is equal to mu1 CP1 plus mu2 CP2 upon mu1 plus mu2 ये हमारे पास में student CP निकालने का formula है अब देखते हैं mu1 कैसे निकलेगा थोड़ा ध्यान से mu1 का मतलब है hydrogen के मूल अरे मूल कैसे निकलते हैं यार mass upon molecular mass mass कितना है 1 gram H2 की बात हो रही है molecular mass हो गया 2 1 by समझ आ रही बात H2 एक diatomic gas है student जो H2 है हमारे पास में यह एक diatomic gas है अगर यह diatomic gas है तो CP की value diatomic gas के लिए बच्चो होती है 7 by 5 multiply by R कुछ data आपको अच्छी से याद करने बढ़ेंगे value अब आते हैं helium पर बच्चो helium का mass देखें कितना है 1 gram helium का mass 1 gram है helium का molecular mass रहेगा 4 तो यह हो गया है 1 by 4 अब helium कैसी gas है बच्चो helium हमारे पास में monoatomic gas है student जो helium है वो monoatomic gas है और monoatomic gas के लिए F की value होती है 3 तो अगर मैं solve करूँ है बच्चो तो answer आएगा 5 by 2 multiply by R और नीचे मेरे पास में हो जाएगा 1 by 2 plus 1 by 4 mu 1 hydrogen के number of mole 1 by 4 helium के number of mole this is the value of cp student यह हमारे पास में cp की value है solve करते हैं और देखते हैं कि और cp की value क्या निकल कर आएगी है जब मैं यहां से solve करूँगा तो यह आएगा 14 r upon 8 plus 5 r upon 8 यह बच्चो हमारे पास में आएगा 3 upon 4 देखिए क्या answer बनेगा 19 r multiply by 4 और यह हो जाएगा 8 into 3 यह इससे cancel out 2 आएगा तो बच्चो cp की value को मिला कर हमारे पास में आ गई है 19 r upon 6 यानि यह जो mixture आपके पास में तयार हुआ है ना student भई hydrogen को और helium को मिला करी जो mixture हमने तयार किया है इसके लिए cp की value हमारे पास में यह है ठीक है आगे हम कैसे करेंगे देखते हैं कि जब cp की value यानि specific heat at constant pressure वो इतना आ गया है तो कितनी heat की हमें जरुवत पढ़ने वाली है student यह मुझे rough करना पढ़ेगा यहां से आप लोग पीछे चल रहा है आपके सामने तो आप लोग देख सकते हैं अब कैसे हम लोग करने वाले हैं आप लोग देखें बच्चो delta q is equal to n यानि number of mole hydrogen के number of mole 1 by 2 helium के number of mole 1 by 4 n की जगा आजाएगा cp की जगा आजाएगा 19 r by 6 temperature को हमने बढ़ाया 0 degree Celsius से 100 degree Celsius जो temperature के अंदर change आजाएगा यह तो बच्चो कुल मिलाकर इतनी heat की हमें जरुरत पढ़ने वाली है मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि capital R की जगाँ आप लोग रखने वाले हैं 2 calorie mole inverse degree Celsius inverse जो capital R की जगाँ आप लोग रखने वाले हैं बच्चो वह आप लोग रखने वाले हैं mole inverse degree Celsius inverse यह पूरी value बन गई है R की जगाँ आप यह रखेंगे अंसर आजाएगा ठीक है अच्चा ये तो बच्चो हो गया कि भाई इतनी heat की हमें जरूरत पढ़ेगी at constant pressure पर अगर बिल्कुल यही सवाल आता है कि हमें heat बताईए at constant volume पर कितनी जरूरत पढ़ेगी फिर हम लोग इसे कैसे करते मैंने आपके सामने लिख दिया है आप इसे no down कर सकते हैं इसी question में यह देखते हैं अगर बात होती at constant volume की फिर कितनी heat की जरूरत पढ़ने वाली थी बच्चो ठीक है तो भई अगर बात होती at constant volume की तो यह होता delta QV is equal to N CV delta T और N है हमारे पास में कैसे है N हमारे पास में hydrogen के number of mole molecular mass 2 तो number of mole निकालने के तरीका है mass upon molecular mass helium का 1 by 4 1 by 2 plus 1 by 4 N है मेरे पास में delta T B है मेरे पास में अगर कोई value मेरे पास में नहीं है तो वो सरिफ CV नहीं है अब CV में कैसे निकालूँगा आप देखो ज़रा CV निकालने का तरीका mu 1, CV 1 mu 2, CV 2 upon mu 1 plus mu 2 तो बच्चो देखो CV is equal to mu 1 यानि hydrogen के लिए number of mole कितना है 1 by CV निकालने का formula होता है बच्चो FR by 2 ये CV निकालने का तरीका है अब पहली gas का नाम क्या था hydrogen यानि H2 वो एक diatomic gas होती है तो F की जहाँआ जाएगा 5 और ये बन जाएगा 5R by 2 mu 2 यानि helium के लिए ये data बच्चो hydrogen के लिए है मैं लिख देता हूँ यहाँ पर और ये data helium के लिए है previous slide में मैंने आपको पूरी कहानी बताई है इसकी mu 2 की value 1 by 4 helium एक monoatomic gas है तो यहाँ 3 रखेंगे तो यह हो जाएगा 3R by 2 और नीचे हो जाएगा student 1 by 2 plus 1 by 4 तो बच्चो similarly आपकी CV की value यहाँ से निकल गई निकल गई है न CV की value अब क्या करना है आपको देखो delta Q is equal to N यानि number of mole इसकी जगा आप रखेंगे 1 by 2 plus 1 by 4 CV हमने निकाल दिया है इसकी value यहाँ से लिजागे यहाँ रखेंगे और delta T हो गया है 100 delta T कैसे हो गया 100 temperature को 0 से 100 तक लेकर गए तो temperature में difference कितना आ गया जब 0 से 100 तक बढ़ाया 100 minus के 0 100 CV की value यहाँ रखेंगे R की नगा रखेंगे 2 calorie mole inverse degree Celsius inverse value put करेंगे कुल मिलाकर answer निकल जाएगा बच्चो इतनी heat की हमें जरुद बढ़ने वाली है तो बच्चो कुल मिलाकर यहाँ से हमारे पास में जो result आता है वो यह आता है मैं लिख देता हूँ आपके सामने अगर बात होती है heat की constant pressure पे तो formula होता है यह NCP delta T और अगर बात होती है constant volume पे तो formula होता है NCP delta T और अगर आपको CP निकालना है mixture का CP mixture का निकालने का formula यह है mu1 CP1 mu2 CP2 mu1 प्लस mu2 अगर CV निकालना है mixture का तो mu1 CV1 प्लस mu2 CV2 upon mu1 प्लस mu उसके बाद student एक important बात मैंने आपको बताई है यहाँ पर note करने वाली बात है अगर कहीं CV को gamma में convert करने की जरुरत पढ़ जाती है तो बच्चो formula है यह R upon gamma minus 1 अगर CP निकालने की जरुरत पढ़ जाती है तो formula होता है CP minus के CV is equal to R CP is equal to हो जाएगा CV plus R so CP is equal to CV की value यह है R upon gamma minus 1 यह हो जाएगा plus R तो बच्चो यह हो जाएगा CP और यह हो जाएगा CV in terms of gamma इसके उपर भी question आ जाता है तो भई बच्चो आज की class में जो भी basics आप लोगों को बताए गए है उन basics पर आपको पकड़ बनानी है हर एक point को बहुत ध्यान से समझ के तब आप लोगों को आगे बढ़ना है ठीक है मैंने जैसा कि पहले भी आप लोगों को बताए था कि अब से आप लोगों के पास में वीडियो का SMS नहीं आएगा अब आपको सीधा YouTube पर Life I Learning पर पहुँचना है और वहाँ जाकर आप अपनी crash course की वीडियो को सभी को अच्छे तरीके से देख सकते हैं ठीक है मौर्णिंग 9 o'clock आप लोगों की crash की वीडियो अपलोड कर दी जाएंगी तो आप लोग 9 o'clock से वीडियो अपनी अच्छे तरीके से देख सकते हैं स्टूडट हर चीज़ को आप ध्यान से समझ के चलें जहां भी आपको doubts आएं WhatsApp नमबर हमारा screen पर है call आप कर सकते हैं number screen के ओपर मौझूद है by WhatsApp by call by comments आप अपने doubts को clear कर सकते हैं और बहुत ही जल हम आप लोगों के लिए live session लेकर आने वाले हैं student और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 1 April से 1 April से हम आप सभी लोगों को अपने platform के ओपर shift करने वाले हैं बचो ठीक है okay